Kejriwal फिर से कैंपेन से जुड़ने के लिए मिस कॉल कीजिए नौ पाँच शून्य नौ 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 सात नौ नौ सात।
भाजपा शासित और कांग्रेस शासित राज्य नारकीय स्थिति में बिजली की व्यवस्था को पहुंचा चुके हैं, उसको कब तक दुरुस्त करेंगे, ये हमारा सवाल है। भाजपा शासित राज्यों में और कांग्रेस शासित राज्य पंजाब में बिजली की आपूर्ति और दिल्ली में बिजली की आपूर्ति के बारे में काफ़ी डिटेल्स में बताया। <clears throat> लेकिन ये बिजली की सप्लाई बाकी राज्यों में क्यों नहीं हो पा रही है और दिल्ली में क्यों हो पा रही है, या फिर जो डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसमिशन का लॉस दिखाया जा रहा है यूपी में, हरियाणा में, पंजाब में और दिल्ली में कैसे अचानक कम हो गया, इसके मूल कारण को जानना पड़ेगा। और इसका मूल कारण यह है कि जब तक Aam Aadmi Party की सरकार दिल्ली में नहीं बनी थी, जब तक Arvind kejriwal जी दिल्ली में मुख्यमंत्री नहीं थे, विद्युत वितरण प्रणाली में इतनी खामियां और भ्रष्टाचार थे कि कागजों में डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसमिशन का लॉस दिखाया जाता था। बड़े बड़े उद्योगपतियों के साथ मिलकर जो यहां की लीडरशिप थी, जो राजनेता थे कांग्रेस पार्टी के या बीजेपी के, वो लोग डिस्कॉम कंपनियों के साथ मिलकर घोटाला और भ्रष्टाचार करते थे। कागजों में उसका घाटा दिखाया जाता था, बिजली का दाम बढ़ाया जाता था और बिजली की सप्लाई दिल्ली में आठ आठ छह छह घंटे काटी जाती थी। बिजली की सप्लाई अगर ठीक हो पाई तो इसके पीछे एक प्रबल इच्छा शक्ति Arvind kejriwal जी की थी, हमारे ऊर्जा मंत्री सत्येंद्र जैन जी की थी कि दिल्ली में हमने चौबीस घंटे बिजली सप्लाई सुनिश्चित की। डिस्कॉम कंपनियों पे दबाव बनाकर उनको अपनी जिम्मेदारी का एहसास कराकर आज दिल्ली के अंदर अगर चौबीस घंटे बिजली सप्लाई हो रही है तो उसका सबसे बड़ा फायदा हमको क्या हुआ? सबसे बड़ा फायदा हुआ कि जनरेटर के कारण जो भयंकर प्रदूषण की स्थिति होती थी पूरे दिल्ली में, आज वो जनरेटर से होने वाला प्रदूषण कम हुआ, वो इन्वर्टर से होने वाला प्रदूषण कम हुआ। तो प्रदूषण खत्म करने में अगर सबसे महत्वपूर्ण भूमिका कई चीजों की है, उनमें से एक चीज अगर देखी जाए तो वो बिजली की चौबीस घंटे आपूर्ति, बिजली की चौबीस घंटे सप्लाई करके हमने दिल्ली में प्रदूषण कम करने में काफी मदद पाई, नंबर एक। दूसरी बात, जैसा इन्होंने बताया कि डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसमिशन का लॉस हरियाणा के अंदर इकतीस प्रतिशत, उत्तर प्रदेश में तेईस प्रतिशत, उत्तर प्रदेश में इकतीस प्रतिशत, हरियाणा में तेईस प्रतिशत और पंजाब में चौंतीस प्रतिशत है। ये कम क्यों नहीं हो रहा है? ये भ्रष्टाचार के कारण कम नहीं हो रहा है। बिजली कंपनियों के साथ मिलीभगत करके ये राज्य सरकारें जो घोटाला और भ्रष्टाचार करती हैं, उसके कारण से ये लॉस दिखाया जाता है, उसके कारण से ये बिजली की कमी दिखाई जाती है। और तभी जो पैसा इस लॉस में दिखाया जाता है वो पैसा, उस पैसे का हिस्सा नेताओं और बिजली कंपनियों के जेब में जाता है। ये इस वजह से नहीं हो पा रहा है। तो इसलिए आज दिल्ली के अंदर चौबीस घंटे बिजली सप्लाई का एक सपना पूरा करके Aam Aadmi Party की और Arvind kejriwal जी की सरकार ने दिखाया है। उस सपने को पूरा करके मैं विनम्रतापूर्वक एक प्रश्न को फिर से दोहराना चाहता हूं जो राघव चड्ढा जी ने पूछा कि भाजपा शासित राज्य अपने राज्यों में चौबीस घंटे बिजली की सप्लाई कब तक सुनिश्चित करेंगे और डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसमिशन का लॉस, इसका जो घाटा वो दिखा रहे हैं, जिसकी मार जनता के जेब पर पड़ती है। अगर ये इतने बड़े राज्य में, भाई दिल्ली जैसे छोटे राज्य में हमने बिजली का घाटा कम करके, उसका लॉस कम करके आठ प्रतिशत तक पहुंचा दिया। अगर पंजाब में चौंतीस परसेंट है, उत्तर प्रदेश में इक्कीस इकतीस परसेंट है और हरियाणा में तेईस परसेंट है, तो ये घाटा कोई नेता अपनी जेब से पूरा नहीं करता। ये घाटा पूरा किया जाता है जनता के ऊपर बिजली के दाम बढ़ाकर, उनके जेब पर मार देकर ये घाटा पूरा किया जाता है। तो इसलिए कब तक ये डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसमिशन का जो लॉस आपके राज्यों में हो रहा है, इसको कब तक आप खत्म करेंगे? आज बिजली की कटौती के कारण उद्योग धंधे बाकी राज्यों के अंदर बंद हो रहे हैं। भाजपा शासित राज्यों में, यूपी हरियाणा में, पंजाब के अंदर इंडस्ट्रीज बंद हो रही है। आज बिजली कटौती के कारण लोग सड़कों पे आ जाते हैं, आंदोलन करते हैं, लाठियां खाते हैं, जेल जाते हैं। आज बिजली कटौती के कारण किसान अपने खेत की सिंचाई नहीं कर पाता। किसान को गांव में बिजली के लिए जब जिसको जरूरत होती है तो उसको जरूरत के समय में बिजली उपलब्ध नहीं हो पाती। तो कई प्रकार के संकट बिजली सप्लाई ना होने के कारण, बिजली आपूर्ति ठीक ढंग से ना होने के कारण हरियाणा, यू पी और पंजाब के राज्यों में वहां के लोगों को उठानी पड़ती है। तो ये विषय आपके सामने रखना था कि किस प्रकार दिल्ली के अंदर हमने चौबीस घंटे बिजली सप्लाई देकर ईमानदारी की व्यवस्था लागू करके बिजली का घाटा भी कम किया और चौबीस घंटे बिजली की सप्लाई देकर प्रदूषण से भी जनता को राहत दिलाई, जनरेटर और इन्वर्टर का उपयोग कम कराया और बाकी राज्य नारकीय स्थिति में अपनी बिजली व्यवस्था को पहुंचा चुके हैं। भाजपा शासित और कांग्रेस शासित राज्य नारकीय स्थिति में बिजली की व्यवस्था को पहुंचा चुके हैं। उसको कब तक दुरुस्त करेंगे, ये हमारा सवाल है।
Kejriwal फिर से कैंपेन से जुड़ने के लिए मिस कॉल कीजिए नौ पांच शून्य नौ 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 सात नौ नौ सात।